सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीजे बहार निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्वियू पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभी आपको बताऊंगी के मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैंड किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटलिंग कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइंड आइटम आप इसले हैं क्योंकि आप जब जूढ लिखना होता है आप कि अंगेस्ट को इलीगल एक्शन ही लिया सकता क्योंकि आपको तो नाम ही नहीं लिखा मगर उसकी जो डिस्क्रिप्शन होती है जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के गुंगराले बाल है जिसको नैशनल आवर्ड मिला हुआ है साइकॉटिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस्ट 2017 को बॉलिवुड लाइफ सुषां के बारे में लिखता है कि वह जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वह सबसे बड़ा नार्सिस्ट है 16 दिसंबर 2016 में मुंबई मीरर लिखता है कि सुषांत एक ट्रक ट्राइवर की तरह लगता है 22 फरबरी 2019 को मुंबई मीरर लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषांत ने कांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 अक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुषांत ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीटू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी नाजाने कि पने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जर्रलिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मुवी माफिया के पाले हुए है यह इसको मेंटल इमोशनल गया मैंने कुछ निकाले कि जब एक सौतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने इस जर्रलिस्ट को अपर पता है उसी राचार सीनियर जर्रलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलान किया गया कि इसकी फिल्म को बैं किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तेन हजार जर्रलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पर केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद वह गाइब हो गए मेरी फि अंदा किसी दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा आपके गले में लटका मिलेगा इसलिए जब तालियां बजेगी और सीथियां बजेगी तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी